हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से Fiverr पर बायर को रिक्वेस्ट भेजें ताकि उसका मैसेज आए और वो आपसे बात करने में इंटरेस्टेड हो। दोस्तों, मैं Fiverr पर बायर हूँ। बात करूँ तो Fiverr के और बाकी आउटसाइड जो मैंने किए हैं तो मैंने सौ से ज़्यादा प्रोजेक्ट आज तक किए हैं, मतलब सौ से ज़्यादा जो सर्विसेज हैं वो मैंने ली हुई हैं। देखिए, जो सामने दिख रहा है कि ये बायर जब किसी कोई रिक्वेस्ट डालता है तो इस तरह का इंटरफेस होता है। जैसे कि मैंने एक ऐप के लिए डाला था कि I need to update my background remover app, image is not saving in its original quality, और दूसरा एक पॉइंट है। अब इसमें मैं बताऊंगा कि मैं किस तरह से ये फाइनलाइज करूंगा कि किस सेलर से मुझे बात को आगे बढ़ाना है। देखिए, मैंने इसमें जो समय दिया है वो है ओनली थ्री डेज़, और उसका जो बजट है वो भी आप देख सकते हो वन ज़ीरो। ठीक है, अब देखिए मैं उसको खोलता हूँ। अब देखो, सबसे पहले ये जो ऊपर किसी का है जिसके कि उनतालीस रेटिंग्स हैं और उसने जो है उसमें लिखा हुआ है hello sir, how are you doing, anyone can do this job easily, I need a good review for my profile, please allow. अब देखो आ, इसकी प्रोफाइल क्यों मेरे लिए है इम्पोर्टेंट, वो सोचो। एक तो इसने उनतालीस से ज़्यादा ज़्यादा प्रोजेक्ट है किए हुए। दूसरा ये कह रहा है कि ये कह रही है कि anyone can do this job easily, मतलब उसको इतना विश्वास है अपने ऊपर कि हाँ वो इस काम को बड़े आसानी से उससे हो जाएगा। दूसरी चीज़ वो कह रही है I need a good review for my, मतलब उसका मेन कंसर्न जो है ये नहीं है कि मैं उसे कितने रुपए दूंगा, पैसे दूंगा, उसका मेन कंसर्न ये है कि उसको एक फाइव स्टार की जो रेटिंग की आवश्यकता है। तो ये मेरे लिए सबसे फेवरेबल है। ठीक है, अब मैं आगे बढ़ता हूँ। अब देखो ये कह रहे हैं I can do this if you are interested. अब देखो इनकी रेटिंग नहीं है, इन्होंने अपना फ़ोटो भी नहीं फिट किया हुआ है। ठीक है, तो मैं इसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि जो सेलर्स एकदम आते हैं, प्रोफाइल बनाते हैं, कहीं ना कहीं वो काम को लेके इतना जो है कि सीरियस नहीं होते हैं, तो मेरे लिए ये इंटरेस्ट वाली बात नहीं है। अब ये कह रहे हैं I will help. अब ये भाई साहब को एक मैसेज तक नहीं लिखा जा रहा है, थोड़ा सा लिख दें मेरे इश्यूज़ क्या हैं, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करें। इन्होंने कुछ नहीं कहा, बस हेल्प। ठीक है, इन्होंने जो अमाउंट लिखा है वो ठीक है। अमाउंट जो होना चाहिए, जो बायर ने जो भी अमाउंट दिया हो उससे थोड़ा सा ज़्यादा या कम ही होना चाहिए, या फिर जितना बायर ने दिया हुआ है वो ही होना चाहिए। लेकिन क्योंकि इनके ऊपर रेटिंग्स भी नहीं है और कुछ भी नहीं है और कुछ लिखा भी नहीं है, इन्होंने अपना ओल्ड कोई काम किया है उसके बारे में भी कुछ नहीं लिखा है, तो मेरे इंटरेस्ट नहीं है। अब देखो ये बंदा है सलमान खान, इनको जो है इन्होंने कहा है कि आठ रेटिंग है पहली बात इसकी, तो ये मेरे लिए ठीक है, चलो कम से कम आठ रेटिंग है उसके पास। इन्होंने जो बीस डॉलर लिखा है वो भी ठीक है, मेरी वैल्यू कम है, हाफ ही है इसका मैंने जो है, लेकिन अगर उसने बीस लिखा हुआ तो मैं ये मान के मान रहा हूँ कि मे भी उसके माइंड में कुछ है और उसे लगता है कि हाँ भाई बीस डॉलर ठीक है इसके लिए, तो मैं इसकी भी प्रोफाइल पे बात करने में इंटरेस्टेड होऊंगा। हालांकि इन्हों इनको कुछ और मैसेज में लिखना चाहिए था, अपना कोई ऐसा ऐप का काम किया है पहले, उसका कोई जो यू आर एल है वो भी ये अगर इंसर्ट कर देते तो अच्छा रहता। अब ये कह रहे हैं I will fix it. <clears throat> तो देखो इस तरह से भाई आप लापरवाही वाले मैसेज मत लिखा करो, आप कुछ तो लिखो। आप, आपको सबसे बड़ा काम है कि आपको बायर को कन्विंस करना है कि वही से अच्छा है, और ये भी नहीं है कि आप बहुत सारा एकदम लिख दो पूरा, क्योंकि इतने सारे रिक्वेस्ट आते हैं, तो इसलिए बायर चाहता है कि काम की बात है वो लिखी जाए। ठीक है, तो अभी मैं आता हूँ। इन्होंने देखो क्या किया, हेलो डियर। अब इन्होंने तीन रेटिंग है, ठीक है, लेकिन इनका जो बजट लिखा है वो मेरे बजट से बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, मैं इस प्रकार के जितने भी होते हैं उनको डायरेक्टली रिमूव, ये लो डिलीट ऑफर। अब ये भाई साहब <clears throat> आठ सौ डॉलर लिखा हुआ है, दस डॉलर का मैंने बजट है मेरा और इन्होंने आठ सौ लिखा हुआ, तो इसको भी हटाओ। इस तरह काम नहीं करना। ये देखो फाइव हंड्रेड डॉलर लिखा हुआ है, इसको भी हटाओ। I will do this job, बस वही चीज़ है। थोड़ा समय तो दो यार, थोड़ा सा बायर को कुछ तो ऐसा लिखो कि उसको आप में इंटरेस्ट हो। Inbox me I will fix your issue, तीस डॉलर ये भी ज़्यादा है, हटाओ। <clears throat> ठीक है, अब ये देखो कह रहे हैं पाँच डॉलर, ये I think अभी आई है। Hello sir I am a web developer. अब देखो मुझे एंड्रॉयड डेवलपर चाहिए, लेकिन ये लिख रहे हैं hello sir I am a web developer. एक बार मैं देख लेता हूँ इनकी जो प्रोफाइल क्या है। ये सब चीज़ें देखो होती हैं। अब मैं जाऊँगा इसकी प्रोफाइल देखूँगा ये क्या है। अब ये कह रहा है I know five programming languages, H T M L, Python. आप इसमें देख रहे हो एंड्रॉयड का कोई भी मतलब नहीं है, कहीं भी एंड्रॉयड का काम इन्होंने किया है कुछ नहीं, तो मैं इसको भी हटा दूंगा। अब मेरे पास ये कुल ये ये लोग रह गए हैं बीस डॉलर। अब इसमें देखो, अब ये जो है I can do interest इन्होंने भी ठीक लिखा है, पर मैं अब ज़रा देखूंगा कि ये क्या है एक्चुअली, ये एंड्रॉयड से संबंधित ही इनकी जो प्रोफाइल है या फिर कुछ और है।
क्रिएटिव डिज़ाइनिंग आप देख रहे हो एंड्रॉयड से संबंधित कुछ भी नहीं है, मतलब ये भी मेरे मतलब का नहीं है। अब मेरे मतलब के रह गए तीन, ये है, इसकी ज़रा मैं प्रोफाइल देख लेता हूँ। देखो बायर ये सब किया करता है जो मैं अभी आपके सामने कर रहा हूँ। ये क्या कह रहा है, developed by Apple Swift this iOS mobile app development. ठीक है, इसने एटलीस्ट मोबाइल ऐप डेवलपमेंट के लिए कहा है, लेकिन इसने iOS के बारे में सब लिखा हुआ है। मुझे एंड्रॉयड फ़ोन में चाहिए। अब मैं ज़रा इसकी जो गिग्स हैं वो देख लेता हूँ। गिग्स, गिग्स में लिख रहे हैं M S, M S office work alignment project. इसमें आप देख रहे हो, इसमें एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट का एक भी नहीं है। Building, building for iOS development Android का नहीं है, मतलब ये बंदा भी मेरे काम का नहीं है। अब देखो मेरे पास रह गए हैं केवल ये दो, और आप देख सकते हो मैंने इन दोनों को कांटेक्ट किया है। ये देखो मैंने इससे भी कांटेक्ट किया है और मैंने इससे भी कांटेक्ट किया है। तो अभी मेरी इन दोनों से ही बात हो रही है। इन दोनों को मेरे पास दो थे प्रोजेक्ट, मैंने दोनों से बात हो रही है। एक को मैंने एक दिया है या मैं देने वाला हूँ और दूसरे को दूसरा। अब मैं बता रहा हूँ इसमें और भी क्या इम्प्रूवमेंट किया। इनको जो है थोड़ा सा लिखना चाहिए था और इनको ऐसा कुछ लिखना चाहिए था कि मैंने ऑलरेडी इस तरह के जो टूल्स ऐप होते हैं, बैकग्राउंड रिमूवर वगैरह, इन पर काम किया हुआ है। ठीक है, अगर ये, ये लाइन लिखते तो मैं सबसे पहले इन्हीं को मैसेज लिखता। दूसरी चीज़, इन्होंने अगर किया हुआ है तो इनको कोई उसका यूआरएल, ठीक है, प्ले स्टोर पे कोई ऐप हो वैसा, उसका यूआरएल लिखना चाहिए था। और इनको कुछ ऐसा भी लिखना चाहिए था कि मेरी कोशिश हमेशा ये रहती है कि मैं बायर के, बायर ने जो भी फीचर्स मांगे हैं, मेरी कोशिश रहती है कि मैं अपनी तरफ से कोई फीचर उसमें ऐड कर सकूँ, उसका मैं कोई अलग से पेमेंट लूँगा नहीं। तो छोटे-मोटे कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो बायर को भी उसके बारे में कोई जानकारी कुछ नहीं होती, लेकिन अगर, अगर जो सेलर है वो अगर ऐड करना चाहे तो जो है कि उसके ऐप में ज़्यादा अच्छा किया जा सकता है, इम्प्रूवमेंट किया जा सकता है। तो जब भाई इस तरह से बायर देखता है कोई बंदा अंडरस्टैंडिंग है, आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ भी देगा, उसके लिए अलग से चार्ज भी नहीं लेगा। ठीक है, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना। और बाकी मैं आपको और भी ऐसे वीडियो लाता रहूँगा अगर आप रियली इंटरेस्टेड हो। मैं आपको ऐसी जो टेक्निक्स बताऊँगा कि आपको बायर एटलीस्ट मैसेज तो हर हाल में लिखेगा ही लिखेगा आपको। ठीक है, और मैं आपको दूसरे जो मेरे प्रोफाइल वो भी मैं दिखा देता हूँ। मैं बहुत सारी ये इसमें देखो, इसमें ऑप्टिमाइजेशन के लिए लिखा था, इसमें देखो, हालांकि ये मैंने प्रोजेक्ट किसी को अभी तक दिया नहीं है मैंने।
क्योंकि बहुत सारे काम हो जाते हैं, मैंने अभी तक ध्यान ही नहीं दिया इस पर। अब ये देख रहे हो, अब ये लिखा है हंड्रेड डॉलर हटाओ अलग, पाँच सौ डॉलर हटाओ अलग, इतना ज़्यादा ज़्यादा लिखोगे तो भैया बायर देखेगा भी नहीं। ठीक है, तीस तीस डॉलर ये सब ठीक है, अब तुम हज़ारों हज़ार डॉलर लिख रहे हो तो कौन देखेगा। अब इसमें इसमें देख रहे हो दो सौ बासठ। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो रहा है, इसलिए इसको मैं अभी यहीं पे छोड़ता हूँ, आगे का जैसा होगा मैं आपको फिर बताऊँगा। ठीक है, चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, और मैं डेफिनेटली मेरे पास कोई प्रोजेक्ट होता है, मुझे लगता है आप लोगों में से किसी को कि दिया जा सकता है, तो वो भी मैं इस बारे में भी सोचूंगा। Thank you.